फ्रेंद्स, एक वर्ब के पाँच सक्ल होते हैं, यानि पाँच फॉर्म होते हैं, जैसे अगर मैं यह बात आपको गोऊ पर समझाओं, तो मैं कह सकता हूँ, go सबसे पहला form होता है, यानि पहला सकल होता है, और उसका दूसरा form went, तीसरा gone, चौथा going और पाचवा goज होता है, वर्म के पाच फॉर्म होते हैं, अगर मैं बात speak की करूँ, पहला speak, दूसरा spoke, तीसरा spoken, चौथा speaking और पाचवा speaks, अगर बात मैं खाना यानि इट की करूँ, तो first form eat, second at, third eaten, चौथा eating और पाचवा it, तो एक वापके पाच सकल होते हैं, और friends, इसी के studies को हम tense कहते हैं, यानि आम तोर पर student tense पढ़ते हैं, और ये भी जानते हैं कि tense का हिंदी अर्थ काल होता है, लेकिन बहुत कम ही ऐसे student हैं जो ये जानते हैं कि tense की परिभासा यानि definition क्या होती है, ये tense क्या है, कभी आपने सोचा है, Friends, वर्ब के different forms को जानना या उसके बारे में study करना ही tense कहलाता है, यानि मैं इसे ऐसे भी कह सकता हूँ कि किरिया के बिभिन रूपों का अध्यान ही tense कहलाता है, ये वर्ब के सभी रूप हैं, सकल हैं, और इनी के बारे में study करना tense होता है, इन सभी के पास prisoner helping verb होते हैं, जो इनके लिए काम करते हैं, जो हमारा first form होता है, यानि जो पहला सकल होता है, उसके लिए do आता है, दूसरे सकल के लिए did यूज किया जाता है, और तीसरे सकल के लिए have head या head का यूज किया जाता है, चौंते सकल के लिए हम इजारम या वाजवर का यूज करते हैं, बात अगर present time में है, तो इजारम अगर बात गुजर चुका है, तो वाजवर का यूज करते हैं, और पांचों के पास अपना personal helping verb होता है, जो वक्त आने पर उनकी मदद करता है, First form के लिए do आता है, Second form के लिए did आता है, और थर्ड़ फॉर्म के लिए have, has, had, forth form के लिए यारण वाजवर, और fifth form के लिए does का यूज किया जाता है, फ्रेंड्स यहां पर मैं आपको एक और खास बात बता दूँ कि आफ़ा मेटू सेंटेसेज में यानि साकारात्मक वाक्यों में फॉर्स्ट फॉर्म और सेकेंड फॉर्म और फिफ्ट फॉर्म अपने हेल्पिंग वर्प की मदद नहीं लेते हैं यानि पहला रूप, दूसरा रूप और पाचवा रूप जब साकारात्मक रहते हैं या आफ़ा मेटू रहते हैं तो अपने हेल्पिंग वर्प की मदद नहीं लेते हैं ये अपने helping verb की मदद तभी लेते हैं जब ये नाकार आत्मक हो या प्रस्णवाचक हो यानि negative हो या interrogative हो लेकिन तीसरा और चवथा यानि third form और fourth form ये दोनों ऐसे verb होते हैं जो हर condition में अपने helping verb की मदद लेते हैं अगर वो affirmative हो तो भी अगर वो negative हो तो भी और अगर बात interrogative हो तो भी तो आप ये बात याद रखिएगा कि एक verb की पांच form होते हैं पांचों के पास अपना personal helping verb होता है पहला का do, दुसरा का did, तिसरा का have a, या hat, चोटा का यार्ण या वाजवर और पांचवा का does और अंतिम बात first form, second form और fifth form जब ये positive रहते हैं यारी साकार आत्मक रहते हैं तो ये अपने helping verb की मदद नहीं लेते हैं लेकिन तिसरा और चोटा हर condition में अपने helping verb की मदद लेते हैं आये friends सीखें कि कैसे आपको पता चलेगा कि कौन सा सब्द verb होता है और कौन सा सब्द verb नहीं होता है यहां मैं आपको एक trick बताऊंगा जो किताबों में नहीं लिखा है अगर आप इस trick को इस्तेमाल करेंगे तो बड़े आसानी से समझ जाएंगे कि किस तरह के word verb होते हैं और किस तरह के word verb नहीं होते हैं तो चलिए देखे what trick क्या है मालने जीए आपके सामने बहुत सारे words हैं और आपको जानना है कि कौन verb है कौन verb नहीं है और आपको ज़्यादा grammar भी नहीं आता, कोई tension की बात नहीं, आप उस सब्द का हिंदी पढ़ें, अगर उस word का हिंदी अर्थ पढ़ने पर last में ना आता है, तो वह verb होगा, लिकिन अगर ना नहीं आता है, तो वह verb नहीं हो सकता, कैसे? कम मिन्स आ ना, जब आपके हिंदी सब्द के अंत में ना आये, तो ऐसे सब्द वर्ब कहलाते हैं, पूर मिस होता है गरीब, फ्रेंट्स, इस सब्द के last में ना नहीं आया, ये वर्ब हो ही नहीं सकता, दुनिया की कोई भी ताकत इसको वर्ब नहीं कह सकती, इस पीक में सोता है बोल ना, फ्रेंट्स, आप खुद बताएए क्या ये वर्ब है, जी हाँ ये वर्ब है, ये वर्ब है, क्योंकि last में आया है ना, आईए बात dance की करते हैं, ना च ना, फ्रेंट्स, ये भी वर्ब है, आप देख सकते हैं, last में आया है ना, happy का मतलब होता है खुस यह वर्ब नहीं है क्योंकि इसको पढ़ने पर last में ना नहीं आया weep का मतलब होता है रोना और friends कोई doubt नहीं कि यह एक वर्ब है तो अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह के word वर्ब होते हैं और किस तरह के word वर्ब नहीं होते हैं आप उसका हिंदी मिनिंग पढ़ लिजी, अगर मैं कहूं हंगरी, तो हंगरी का मतलब होता है भूखा, ये वब नहीं हो सकता, अगर मैं कहूं लेबोरियस, लेबोरियस का मतलब होता है मिहनती, ये एक वब नहीं हो सकता, अगर मैं कहूं एंगरी, एंगरी भी सोता है या क्रोधित ये वर्ब नहीं हो सकता अगर मैं कहूं foolish foolish का मतलब होता है मुर्ख या एक वर्ब नहीं हो सकता लेकिन friends अगर मैं कहूं run तो run का मतलब होता है दोड़ना ये एक वर्ब है sit, sit का मतलब होता है बैठना ये एक वर्ब है right, right का मतलब होता है लिखना ये एक verb है तो friends, treat यही था कि अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन सा सब्द verb है और कौन सा सब्द verb नहीं है तो आप उसका हिंदी अर्थ पढ़ लें आपको पता चल जाएगा कि वो verb है कि नहीं है friends, अब यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बता दू कि कुछ ऐसे सब्द हैं यानि दो-चार ऐसे सब्द हैं जिसको पढ़ने पर अंत में ना आता है लेकिन वर्ब नहीं होता इस तरह के सब्द को हम exception या आपवार कहते हैं तो आपको वो बात जान लेना चाहिए ताकि learning में कोई कमी न रहे चलिए उस बात को जानते हैं friends, sweat, परसीना, गोल्ड, सोना, एक्सिडेंट, दुरघटना ये तीनो ऐसे वर्ड हैं जिनके अंत में ना तो आता है लिकिन ये वर्ब नहीं होते ये exception या अपवार होते हैं अब सवाल ये है क्या बस यही तीन वर्ड है या और भी हैं तो friends, English dictionary में तकरीबन नौ नाख वर्ड हैं और ये अभी एक सच्चाई है कि मुझे सभी वर्ड नहीं आते तो फिर मैं कैसे कर सकता हूँ कि यही तीन वर्ड है हो सकता है कि और भी एक दो वर्ड हो जो अभी मेरे तक पहुची ही नहीं है यानि मुझे उसके बारे में जानकारी नहीं है हो सकता है तो अब सवाल ये है कि इस condition में कैसे समझें कि exception कौन कौन है इसका मैं आपको एक trick बताता हूँ उसके जरिये आप बड़े आसानी से समझ जाएंगे कि कौन exception होंगे या अपवाद होंगे ये तो किलिया है कि आपको ये तीनो वर्ड याद है लेकिन अगर कोई नया वर्ड आया तो आप जान पाएं कि वो अपवाद है कि नहीं आप उसको ऐसे जाने अगर वो वर्ड वाकई वर्ब है तो वर्ब के अंदर एक खास आदत पाई जाती है कि वर्ब हमेशा मोशन में रहता है हमेशा गतिसील होता है जैसे कि फवारा जो 24 आज चलता रहता है तो अगर वो वाकई वर्ब है तो वो हमेशा गति में रहेगा हमेशा motion में रहेगा लेकिन अगर कोई word है जिसके last में ना आ रहा और उसमें कोई भी हरकत नहीं है कोई भी motion नहीं है तो फिर आपको समझ जाना चाहिए कि वो सब्द verb नहीं है वो अपवाद है आईए एक्जाम्बन में समझें अगर मैं कहूं run और इसके बारे में सोचूं क्या ये वर्ब है तो आप इसको ऐसे समझें कि मैं खड़ा हूँ और मुझे दोड़ना है क्या ऐसा मुम्किन है कि मैं बीना हिले दोड़ पाऊँ नहीं मुझे दोड़ने के लिए हिलना तो पड़ेगा यानि गती में आना पड़ेगा मोशन में आना पड़ेगा तो ये वर्ब है अगर मैं बात कहूं मुस्कुराना अगर मैं नॉर्मल ऐसे खड़ा हूँ तो क्या मैं मुस्कुरा पाऊँगा नहीं मुस्कुराने के लिए मुझे अपने मान स्पेशियों को हिलाना पड़ेगा मुझे अपने मुँ के अंदर activities करनी पड़ेगी यानि बिना हिले ये action नहीं हो सकता तो ये verb है अगर मैं बात right की करूँ यानि लिखना और जानना चाहूं कि ये verb है की नहीं तो जरा सूचिये अगर मैं यहाँ कलम रख दू और सूचूं कि बीना हिलाए मैं कुछ लिखनू क्या मैं अपना हाथ बीना हिलाए कुछ लिख पाऊंगा बेलकुल नहीं लिख सकता क्योंकि मुझे लिखने के लिए अपने हाथ को गती में लाना होगा तो ये verb है क्योंकि बीना मोशन में आये ये काम नहीं हो सकता जब मैं ये बात अपने क्लासरूम में पढ़ाता हूँ तो कितने इस्टूटेट कहते हैं सिट यानि बैठना क्या ये verb है तो मैं कहता हूँ हाँ ये verb है तो पुछते हैं कैसे इसमें तो कोई हरकत नहीं है तो मैं कहता हूँ कि इसमें हरकत है आप किसे कहेंगे कि सिट यानि आप किसे कहेंगे बैठ जाओ उसी को कहेंगे जो खड़ा होगा तो अगर कोई आदमी खड़ा है और आप कहेंगे बैठ जाओ क्या ऐसा मुम्किन है कि बीना हीले वो बैठ जाए बीना गती में आए वो बैठ जाए नहीं कोई भी खड़ा आदमी जब बैठेगा तो वो गती में आ जाएगा हिलना तो पड़ेगा यानि ये एक वर्ब है लेकिन फ्रेंड्स ये सबी वर्ब नहीं थे क्योंकि स्वेट होता है पसीना पानी के बूद को कहते हैं और इसमें कोई एक्सेल नहीं होता गोल्ड यानि सोना मान लीजी ये सोने की कलम है मैं इसको कहीं रख दूँ ये खुज से एक्सेल नहीं कर सकता इसमें कोई भी हरकत नहीं होगी यह वर्प नहीं है दूरगटना यानि accident इसमें भी कोई हरकत नहीं होती है हरकत तब होती है जब हम कहते हैं दूरगटना होना toys यानि खिलावना इसमें भी कोई हरकत नहीं होती है आप देखिए अंत में ना तो आया है लेकिन हरकत नहीं होती क्योंकि अगर आप कहीं खिलोना रख दें तो उसमें कोई भी हरकत नहीं होती है आप जैसे रखते हैं वैसे ही रहता है तो friends उम्मिद करता हूँ आपको ये बात समझ में आया होगा कि कैसे पहचाने कौन सा वर्ड वर्ब होता है और कौन सा वर्ड वर्ब नहीं होता है friends यहां आपने सीखा वर्ब के बारे में